हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल में आज हम एक कहानी के माध्यम से सीखेंगे कि कैसे हम अपने छोटे छोटे फाइनेंशल गोल्स रिकरेंट डिपॉजिट स्कीम से पूरा कर सकते हैं इनका नाम है पूजा और ये एक आईटी कंपनी में जॉब करती है इनकी एक छोटी से इच्छा है कि ये कुछ दिनों के लिए एक अच्छे डेस्टिनेशन में घूम कराना चाहती है बट इनके पास पैसे की थोड़ी कमी है इनके सामने दो आप्शन है या तो लोन ले या फ साथ हजा से नौ हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा और ये बिल्कुल घाटे का सौधा होगा और दूसरे ही पल ये सोचती है कि अगर वो हर महीने कुछ पैसे सेफ करना शुरू कर दे तो लोन लेने की जरूरत भी ना पड़ेगी ये सोच के वो अगले दिन बैंक के लिए निकल जाती है और बैंक मेनेजर से मिलती है मैनेजर उनकी सारी बातیں सुनकर रिकरिंण डिपोजेट अकाउंट ओपन करने की सलाँ देता है चली ये जानते हैं रिकरिंट डिपोजेट है क्या रिकरिंपोजेट्स एक स्पेशल तरीके का स्कीम है जहां पर हर महीने कुछ fixed amount invest करते हैं और उस investment में उन्हें कुछ interest मिलता है निगर आपके पास lump sum amount नहीं है तो आप हर महीने कुछ पैसे जोड़ जोड़ कर एक अच्छी राशी जमा कर सकते हैं चलिए हम कुछ फाइदे देख लेते हैं इस scheme में minimum investment बहुत कम है आप 100 रुपे प्रती महीने से भी शुरू कर सकते हैं सेकंड फाइदा deposit term आप इसमें 6 महीने से लेकर 10 साल तक invest कर सकते हैं और आपको पूरी छूटें इंटरस रेट इस scheme में जो इंटरस रेट होते हैं वो आपके savings account के इंटरस रेट से जादा होता है और कभी कबार fix deposit के जेतना इंटरस रेट भी हम कमा सकते हैं आप आसानी से scheme के maturity होने के बाद पैसे withdrawal कर पाएंगे और अगर आप maturity के पहले withdrawal करना चाते हैं तो छोटी सी penalty भरके भी कर सकेंगे पांचवा फाइदा develop saving discipline क्योंकि इस scheme में महीने महीने payment करनी होती है इससे savings करने की अच्छी आदत बनती है और छटा फाइदा आप इसमें अपने सारी financial goals को fulfill कर सकते हैं recurring deposit एक risk free investment है जिसकी return guarantee होती है इस साहरे हम कोई भी short term या long term financial goals को पूरा कर सकते हैं इतने सारे benefit सुनने के बाद पूजा decide करती है कि वो हर महीने 8500 रुपे recurring deposit में invest करेगी छे महीनों के लिए अब 6 महीनों के बाद पूजा के investment 50,000 रुपे से जादा हो गए और उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा अब वो अपनी चुटिया बिना कोई loan और financial stress के enjoy कर रही है और अब तो उसने अगले चुटियों का भी planning करना शुरू कर दिया है और एक नया recurring deposit scheme को खोलने का निश्चय किया है जिससे वो अपने future financial goals को पूरा कर सके अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो please subscribe करिए क्योंकि हम investment और personal finance से related ऐसे वीडियो आपके लिए लाते र